To aaj hum indian bikes driving 3D में एक gaming pc बनाने वाले हैं। तो भतीजो लास्ट वीडियो में हमने ड्रैग रेस जीत ली थी और उसका विनिंग प्राइज लैम्बोर्गिनी सियान को डग्गन बॉस को दे दिया था, जिसके बाद डग्गन बॉस बहुत खुश हो गया। अभी डग्गन बॉस का मेरे पास फोन आया कि यार फ्रैंकलिन एक gaming pc बनवाना है, तो मैंने कहा ठीक है बॉस बन जाएगा। अभी उसने अपने सीक्रेट घर की मुझे लोकेशन भी दे दी और बोला एक gaming pc इस सीक्रेट लोकेशन पर पहुंचा दो। यार मजे की बात यह है कि हम डग्गन बॉस के खिलाफ जो evidence इकट्ठा कर रहे हैं उसके लिए इस सीक्रेट हाउस की लोकेशन भी हमें जरूरत पड़ सकती है, तो जिसके लिए अभी हम सबसे पहले जा रहे हैं उसके लिए gaming pc बनवाने। वैसे यार वो अपने लड़के के लिए gaming pc बनवा रहा है, ऐसा मुझे पता चला है। हमारे indian bikes driving 3D में एक न्यू शॉप खुली है gaming pc वाले की। अभी मैं इधर कहाँ जा रहा हूँ यार, डग्गन बॉस देखेगा बहुत मारेगा, कहेगा बिना gaming pc के आ गए तुम। वैसे गाइस अभी वैसे भी हमें इधर जाना भी नहीं है, हमें सीधा gaming pc लेकर उसके घर जाना है। तो भतीजो यही है वो gaming pc की दुकान जो अभी अभी खुली हुई है। एंड जल्दी से यहाँ पे गाड़ी लगाते हैं, यहाँ से बनवाते हैं एक बीस धाकड़ गजब gaming pc. एंड ये बंदा यहाँ खड़ा है, इससे थोड़ा बात करते हैं। भाई यार मुझे gaming pc बनवाना था।
आओ आओ अंदर चलो, ऊपर जाओ।
अबे ठीक है यार, मतलब मैं समझ गया। तो भतीजो अभी हम बिल्कुल राइट प्लेस पे आ चुके हैं। सामने ये टीवी लगी है, मतलब कि जैसा कंप्यूटर्स की दुकान पे लगी होती है वैसी है ये। वेट यार क्या गजब gaming pc की दुकान बनाई है यार। इस तरफ देखो कितने सारे मॉनिटर्स रखे हैं और यहाँ पे शॉपकीपर भी है, वो तो होगा ही यार शॉप चलाने वाला। एंड, uh, चारों तरफ एकदम सिस्टम बढ़िया से बढ़िया चीजें रखी हैं। अब मुझे काफी अच्छा लगा इसे देख के यार, मतलब कि मेरा भी मन करने लगा कि मैं भी एक अपने लिए gaming pc बनवा लूं। वैसे भतीजो अभी मैंने इससे बात कर ली है एंड ये बोल रहा है जो जो आपको करवाना है वो आप देख लो यार। वैसे मैंने देख लिया यार, इधर माउस रखे हैं, इधर पीसीज रखे हैं, कोई ऐसा आरजीबी वाला पीसी यार, यहाँ पे तो हेडफोन भी रखे हैं। वाओ, एक सोच रहा हूँ मैं भी ले लूँ क्योंकि मेरा सही से काम नहीं कर रहा यार। एंड ये बंदा क्या कर रहा है, आ, पता नहीं क्या कर रहा है यार, करने दो उसे यार, साफ सफाई कर रहा होगा या फिर gaming pc बना रहा होगा। एंड मुझे यहाँ के मॉनिटर्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगे हैं। वैसे भतीजो मैं क्या ही बताऊँ, मैं इसे बता देता हूँ भाई। देखो स्पेसिफिकेशन में क्या है कि तुम सबसे हाई स्पेसिफिकेशन कर दो, अब 1590 लगा दो यार, और तुम चाहो तो यार एक हज़ार जी बी की रैम कर दो, और उसके बाद तुम लगा सकते हो I ninety I ninety nine लगा दो भाई, तुम्हें जो लगाना वो लगा दो। एंड भतीजो इनमें से हम कोई माउस भी बता देंगे, बढ़िया कोई लॉजी वॉजी टैग का एकदम धाकड़ माउस भी हमें दे देना भाई। इसे कोई बताओ डग्गन बॉस का पीसी है यार, एकदम तगड़ा बनाना है यार। तो भतीजो अभी अभी ये हमारा पीसी शायद रेडी हो चुका है एंड अभी जल्दी से हमें बस पेमेंट करना होगा, उसके बाद हमारा पीसी हमारे पास होगा। तो जल्दी से हम यहाँ पे क्यूआर कर देते हैं। ओके तो फाइनली भतीजो अभी अभी हमने पेमेंट पूरा कर दिया है। बहुत महंगा पीसी है। वैसे भतीजो क्या करना है, ये सब पैसा तो डग्गन बॉस हमें देगा। एंड अभी हम चल रहे हैं अपनी गाड़ी के अंदर उस पीसी को लोड करवाने। अबे यार कहाँ रह गया अब लड़का तुम्हारा यार, अभी अभी तो पीछे बॉक्स लेके आ ही रहा था, पता नहीं कहाँ रह गया। तो अभी हमारे बॉक्सेस आ चुके हैं, अभी जल्दी से इन्हें अपनी गाड़ी में रखवा देते हैं। उसके बाद हम चलते हैं डग्गन बॉस के उस सीक्रेट घर पे जो कि किसी को भी नहीं पता हमारे अलावा। वैसे गाइस अभी हमारी गाड़ी में सारे डब्बे आ चुके हैं, यही फायदा है हमारी थार का, क्योंकि इतना ज़्यादा स्पेस है ना अंदर, आप देख सकते हो। जो ये छोटा वाला डब्बा है इसमें थोड़े कंपोनेंट्स होंगे। मैंने सारे अलग अलग पार्ट्स करवा दिए। बड़े वाले डब्बे में ये मॉनिटर होगा और पीसी होंगे। वैसे भतीजो अभी हम सीधा चलते हैं डग्गन बॉस ने जो लोकेशन दी है वहां पे, जहां उसका एक प्राइवेट यार्ड है। और भतीजो वो लोकेशन ओशियन के बीच में है। अभी तो वहां चल के ही देखते हैं एंड वहां से हम कोशिश करेंगे जितना ज्यादा evidence हो सकता है उतना इकट्ठा कर लें, क्योंकि उसी लिए हमने डग्गन बॉस की इस गैंग को ज्वाइन किया है। वैसे भतीजो डग्गन बॉस का फुल ट्रस्ट हो चुका है मुझ पे, इसीलिए उसने अपने घर की लोकेशन मुझे बता दी, वरना आज तक किसी को भी नहीं पता कि वो रहता कहाँ था पूरे indian bike driving 3D में। एंड एक मिनट, ओ भाई साहब इतना तगड़ा यार्ड एंड भाई हेलीकॉप्टर ऑप्टर यहाँ पे खड़े हैं। भाई डग्गन बॉस जैसा दिखता है उससे कई ज्यादा आगे है यार भाई। लेकिन एक मिनट है, सिक्योरिटी गार्ड हैं बहुत सारे हैं, मैं एक से बात करता हूँ फिर हम लोग अंदर चल के फिर फिर हम लोग अंदर चलते हैं। ओ तो भतीजो ये कहो हमने बात कर ली, वरना हम भूस दिए जाते हैं। ये बंदा बोल रहा है चुपचाप से जो लाए हो यहाँ रख दो और यहाँ से निकल लो। वैसे भतीजो हमें डग्गन बॉस ने भेजा ये, उसके बाद भी हमें नहीं अंदर जाने दे रहा। आ, ठीक है यार एक मिनट मैं बात कर लेता हूँ बॉस से ही, उसके बाद तुमसे बात करता हूँ। अभी अभी हमने डग्गन बॉस से बात करी, वो भी यार बोल रहे हैं कि यार तुम पीसी रख के निकल जाओ, बंदा उठा लेगा। ठीक है भतीजो यार मैं यहाँ पीसी रखवा देता हूँ, मैं यहाँ पीसी रखवा देता हूँ यार। वैसे मैंने सोचा मैं उसकी फैमिली से मिलूंगा यार, और, और अगर हम उसके घर के अंदर जा पाते तो और ज्यादा evidence इकट्ठे कर पाते। कोई ना। तो भतीजो अभी हमने सारे बॉक्सेस बाहर रखवा दिए हैं, अभी टाइम है यहाँ से निकलने का। भतीजो हमें इतना तो पता चल गया कि इसका घर कहाँ है, तो हम ये चीज आर्मी वाले को बताएंगे तो वो भी बहुत खुश हो जाएगा। लेकिन हम evidence के लिए यहाँ पे कुछ फोटोज को क्लिक कर लेते हैं, जिससे हमारे पास थोड़ा सा evidence रहे। एंड इस evidence को जब हम आर्मी वाले को देंगे तो भतीजो हो सकता है उसका मेरे ऊपर ट्रस्ट बन जाए और हमारा भाई सेफ रहे। भतीजो क्या ही गाड़ी वाड़ी खड़ी है, जब घर के बाहर इतनी सिक्योरिटी है तो घर के अंदर कितनी सिक्योरिटी होगी यार। Thank God हम सीधा घर में नहीं घुसे, वरना पता नहीं क्या ही होता। अभी लास्ट एक और फोटो क्लिक कर लेते हैं, ठीक है। अभी बस इतना ही फोटो क्लिक करेंगे, ज़्यादा फोटो क्लिक नहीं करेंगे, वरना यार ये लोग हमारी फोटो क्लिक करके उस पर हार वार चढ़ा दे। अभी जल्दी से चलते हैं पुलिस स्टेशन आर्मी वाले के पास। एंड अभी जब हम उसको ये evidence देंगे भाई वो भी बहुत खुश होने वाला है, क्योंकि अभी तक मैंने कोई ऐसा कुछ खास evidence दिया नहीं था। वो फ़ोन करता था तो मैं उसे बता देता था क्या सीन चल रहा है। एक मिनट यार, ये पुलिस वाले हवाओं में क्यों उड़ रहे हैं भाई? अबे यार मतलब कुछ भी करती है आर्मी वाले पुलिस की। ये देखो बेचारा खुद गिर गया, बच गया, अगर मेरी गाड़ी के नीचे आ जाता फिर से हमारी वॉर हो जाती पुलिस वालों से। यार फिर से इतनी सारी पुलिस लगा दी यार, ये इतने सारे पुलिस वाले कहाँ से लाता है आर्मी वाला। वैसे गाइस मैं बोल रहा था ना इनसे लड़ने से कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि ये जितने मारोगे उतने आएंगे, इसलिए अभी हम चुपचाप से इनका काम कर देते हैं एंड इनसे कॉम्प्रोमाइज़ करेंगे। वैसे यार फ्रैंक को पता नहीं कहाँ रखा होगा। अबे, अबे, क्या अबे यार फ्रैंक, इतने सारे लोग उसके ऊपर गन पॉइंट करे हैं, पर कोई नहीं यार, फ्रैंक ने भी काफ़ी ज़्यादा गलत काम किया था तो इसीलिए उसको ये भुगतना पड़ रहा है, साथ ही साथ में मुझे भी। वैसे उसने तो मुझे बचाने के लिए ये सब किया था। अभी हम उस आर्मी वाले का वेट कर रहे हैं, जैसे ही वो आएगा हम सारी फोटो सारे evidence उसको दे देंगे और उस घर की लोकेशन भी बता देंगे, जिसके बाद उसको हो सकता है उस पर ज़्यादा ट्रस्ट हो जाए और वो हमारे भाई को थोड़ा गन पॉइंट पर रखना बंद कर दे और थोड़ा से खाना पीना टाइम पे देने लगे। देखो कैसा कमज़ोर हो गया है। वैसे भतीजो अगर आप वीडियो को यहाँ तक देख रहे हो तो comment में लिखो चाचा, एंड मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए ढेर सारा प्यार।